नमस्कार साथियों, easy easy life YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं Class 6 NCERT की बुक्स को, जिसमें हमने History चैप-, History के पार्ट को शुरू किया है, हमारे अतीत आर पास्ट। और आज हम इसका Chapter 10 शुरू करने वाले हैं, naye samrajya और RajayLet's start. अरविंद राजा बना। अब यहाँ पे ये अरविंद नाम का बच्चा है। अरविंद अपने स्कूल में खेले जाने वाले नाटक में राजा की भूमिका अदा करने के लिए चुना गया। उसने सोचा था कि वह शाही वेशभूषा में मूछों पर ताव देते हुए रुपहले कागज़ में लिपटी तलवार को शान से पकड़कर चहलकदमी करेगा। तो ये एक इमेजिनेशन है कि राजा महाराजा भारत में, अ, भारतीय उपमहाद्वीप में ऐसे रहते थे। जरा सोचो उसे कितनी हैरानी हुई होगी जब उसे बताया गया होगा कि उसे बैठकर वीणा भी बजानी होगी और कविता पाठ भी करना होगा। एक संगीतज्ञ राजा, राजा वो तो युद्धों के लिए जाने जाते हैं, लेकिन ये संगीतज्ञ राजा कौन हो सकता है? वह अरविंद सोचने लगा कि ऐसा कौन सा राजा होगा। तो आइए देखते हैं क्या बताती हैं प्रशस्तियाँ। पहले तो प्रशस्ति वर्ड से थोड़ा आइडेंटिफाई हो जाते हैं। प्रशस्ति होता है ऐसे लेख जिसे किसी की प्रशंसा में लिखा गया है। दरअसल अरविंद गुप्त वंश के प्रसिद्ध राजा समुद्रगुप्त की भूमिका अदा करने जा रहा था। यहाँ पे गुप्त वंश के प्रसिद्ध राजा समुद्रगुप्त के बारे में बात करी जा रही है। अब हम बात करते हैं कि समुद्रगुप्त के बारे में हमें इलाहाबाद में अशोक स्तंभ पर खुदे हुए एक लंबे अभिलेख से पता लगता है कि इसकी रचना समुद्रगुप्त के दरबार में कवि व मंत्री रहे हरिसेन द्वारा एक काव्य के रूप में की गई है। अब हमें पहले तो ये ध्यान रखना है कि हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं। तो हम पढ़ने जा रहे हैं समुद्रगुप्त के बारे में, जो गुप्त वंश का एक महान शासक रहा है। ठीक है, दूसरी चीज़ हमें इससे पता लगती है कि इसके दरबार में एक हरिसेन नाम का व्यक्ति था जो एक महत्वपूर्ण मंत्री भी था और उसके साथ-साथ ये कवि भी था। और इसी कवि ने अपने इस राजा की प्रशंसा में काव्य रूप में एक प्रशस्ति की रचना की है। यह एक विशेष किस्म का अभिलेख है जिसे प्रशस्ति कहते हैं। यह एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ प्रशंसा होता है। प्रशस्तियाँ लिखने का प्रचलन पहले भी था, जैसा हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी, अ, के बारे में, सातवाहन वंश से रिलेटेड थे ये, इनके बारे में हमने पढ़ा था कि इनकी माँ का एक अभिलेख है जो दान से रिलेटेड था, उसके अंदर इनका वर्णन आता है। लेकिन गुप्त काल में इनका महत्व और ज़्यादा बढ़ गया था।
समुद्रगुप्त की प्रशस्ति। आओ देखें समुद्रगुप्त की प्रशस्ति हमें क्या बताती है। कवि ने इसमें राजा को की एक योद्धा, युद्धों को जीतने वाले राजा, विद्वान तथा एक उत्कृष्ट कवि के रूप में प्रशंसा की है, भरपूर प्रशंसा की है। यहाँ तक कि उसे ईश्वर के बराबर बताया गया है। प्रशस्ति में लंबे लंबे वाक्य दिए गए हैं, यहाँ वैसे ही एक वाक्य का अंश दिया जा रहा है। आइए देखते हैं। योद्धा समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त के बारे में हरिसेन अपनी इस प्रशस्ति में क्या कहते हैं? जिसका शरीर युद्ध मैदान में कुठारों, कुल्हाड़ियों, तीरों, भालों, बर्छों, तलवारों, लोहे की गदाओं, नुकीले तीरों और अन्य सैकड़ों हथियारों से लगे घावों के दाग से भरे होने के कारण अत्यंत सुंदर दिखता है। यानी कि एक वीर योद्धा की पहचान क्या होती है, वो कैसे सुंदर दिखता है? जब उसके शरीर पर घाव होते हैं, वो उतना ज़्यादा वीर माना जाता है। अब हम देखते हैं कि एक यहाँ पे एक मानचित्र है जिसको दर्शाया गया है कि कुछ क्षेत्र हैं जिनको हरे रंग से रंगा गया है। तुम्हें पूर्वी समुद्री तट के साथ साथ एक एक क्रम में लाल लाल बिंदु दिखेंगे, उसी तरह के कुछ बैंगनी और नीले रंग के क्षेत्र भी मिलेंगे। यह मानचित्र इस प्रशस्ति में प्राप्त जानकारियों के आधार पर बनाया गया है। हरिसेन जो मंत्री था, उसने हरिसेन चार विभिन्न प्रकार के राजाओं और उनके प्रति समुद्रगुप्त की नीतियों का वर्णन करते हैं। हरिसेन ने जो अपनी प्रशस्ति लिखी है किसके लिए? समुद्रगुप्त के लिए, उसमें विभिन्न प्रकार के राजाओं, चार विभिन्न प्रकार के राजा थे और उनके प्रति समुद्रगुप्त ने क्या नीति अपनाई थी उसके बारे में वर्णन है। सबसे पहले है कि आर्यव्रत के मानचित्र में हरे रंग का क्षेत्र आर्यव्रत के उन नौ शासकों का है जिन्हें समुद्रगुप्त ने हराकर उनके राज्यों को अपने राज्य में मिला लिया था। यानी कि जब आर्यव्रत का जो क्षेत्र था उसमें नौ ऐसे छोटे-छोटे राज्य थे, नौ राजा थे। कौन-कौन से राजा थे? जैसे रुद्रदेव था, मत्तिल था, नागदत्त, चंद्रवर्मा, गणपति नाग, नागसेन, अच्युत, नंदी और बलवर्मा। ये कुछ एक नौ राजा थे जिनको हर्षवर्धन सॉरी समुद्रगुप्त ने हराया था और इनको हराने के बाद इसने प्रसबोधरण नीति को अपनाया था। इसके बाद दक्षिणापथ के बारह राज शासक आते हैं। इनमें से कुछ की राजधानियों को दिखाने के लिए मानचित्र पर लाल बिंदु दिए गए हैं। इन सबने यानी इन सब बारह राजाओं ने हार जाने पर समुद्रगुप्त के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था। फिर भी समुद्रगुप्त ने उन्हें फिर से शासन करने की अनुमति दे दी। यानी यहाँ से सिर्फ टैक्स इसने इकट्ठा किया, उसके अलावा यहाँ पर खुद राज नहीं किया, क्योंकि खुद कहाँ के रहने वाले थे ये, वहाँ से ये अगर यहाँ तक राज्य करें तो उनको संभालना, दक्षिण तक आकर संभालना इतने बड़े साम्राज्य को संभालना आसान नहीं होता। तो इसने ये जो टेक्निक अपनाई थी, ये जो नीति थी, ये बिल्कुल सही थी कि जो इसके आसपास के क्षेत्र वालों को, आर्यव्रत वालों को जीता था, उनसे तो इसने आ, उनके ऊपर अपना शासन दिखाया, लेकिन जो दक्षिण पथ दक्षिण पथ वाले जो राजा थे उनके प्रति इसने बड़ी उदारता दिखाते हुए उन्हीं राजाओं को जीता, पहले उनके ऊपर अपनी विजय हासिल की, लेकिन उनसे सिर्फ टैक्स कलेक्शन करने के अलावा उसने कुछ नहीं किया। उन्हीं राजाओं को वापस वहाँ का राज्य राज्य दे दिया गया था। और इस जो तरीके की जो ये अनुमति है, इसे ग्रहण मोक्षानुग्रह नीति कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, 1st Grade में ये जरूर पूछे जाते हैं कि जो आर्यव्रत के राजा थे उनके लिए इसने कौन सी समुद्रगुप्त ने नीति अपनाई थी, तो उसे प्रसबोधरण कहते हैं। वैसे हम इसे आगे के चैप्टर में टेंथ वगैरह में पढ़ने वाले हैं। और दूसरी जो थी ये दक्षिणापथ के लिए, ये तो थी आर्यव्रत के लिए, और दक्षिणापथ के लिए थी इसकी ग्रहण मोक्षानुग्रह। ये ग्रहण मोक्षानुग्रह नीति थी जिसमें इसने उनको फ्री अप कर दिया था। फिर है पड़ोसी आंतरिक देश, आंतरिक देशों का आत, आत, आंतरिक घेरा बैंगनी रंग से रंगा गया है। इसमें असम, तटीय बंगाल, नेपाल और उत्तर पश्चिम के कई गण या संघ थे। इनको ये समुद्रगुप्त के लिए उपहार लाते थे, उनकी आज्ञाओं का पालन करते थे और उनके दरबार में उपस्थित हुआ करते थे। फिर है बाह्य इलाके के शासक जिन्हें नीले रंग से रंगा गया है, ये संभवतः कुषाण तथा शक वंश के थे। इसमें श्रीलंका के शासक भी थे। इन्होंने समुद्रगुप्त की अधीनता को स्वीकार किया था और अपनी पुत्रियों का विवाह उससे किया था। ये टेक्निक आगे भी बाद के, इनके बाद भी जो टाइम आता है उसमें भी यही चलती रहती है कि राजा लोग जो हैं या दूसरे कोई भी छोटे राजा है जो हार जाते हैं युद्ध में, तो वो अपने एक नीति को बनाए रखने के लिए या सुरक्षा के लिहाज से अपनी पुत्रियों का विवाह इनसे कर देते थे। यानी एक राजा कोई बहुत विवाह करता था, ठीक है, बहुत ज़्यादा विवाह ये कर लेते थे। अब आगे देखते हैं, देखिए ये ये कुछ सिक्के हैं, है ना, ये कुछ सिक्के हैं जिसमें ये वीणा बजाते हुए हमें नज़र आ रहे हैं, ठीक है। वीणा बजाने वाला राजा समुद्रगुप्त के कुछ अन्य सिक्क अन्य गुणों को सिक्कों पर दिखाया गया है, जैसे इस सिक्के में उन्हें वीणा बजाते हुए दिखाया गया है, ठीक है, ये वीणा बजा रहे हैं, ये समुद्रगुप्त है। अब बात करते हैं आगे।
मानचित्र में इलाहाबाद का पुराना नाम क्या है? मतलब प्रयाग, प्रयाग जो है उसका पहले नाम क्या था? इलाहाबाद था। उज्जैन और पाटलिपुत्र पटना ढूंढो, ये गुप्त शासन के महत्वपूर्ण केंद्र थे। आर्यावर्त तथा दक्षिणापथ के राज्यों के साथ समुद्रगुप्त के व्यवहार में क्या अंतर था, ये भी देखते हैं। अब ये जो मैप है, है ना, इसमें ये जो कलर दिखाई दिए गए हैं, किसी में पिंक कलर दिखाई दे रहा है, किसी में हमें लाइट ब्लू है, ग्रीन है, ये जो कलर्स हैं ये क्या बताते हैं कि पहले ये पिंक कलर वाला स्टेट देख लेते हैं। पिंक कलर से रिलेटेड कौन कौन से हैं इसमें, एक मिनट है ना। अब ये देखिए, तत्कालीन भारत का या इस उपमहाद्वीप का कितना बड़ा क्षेत्र ये इनका आंतरिक क्षेत्र में आ जाता था, जिसमें ये आ, ये मथुरा, थानेसर ये वाले इलाके हैं, यानी कि पश्चिमी Rajasthan वाला है ना। यहाँ से यहाँ तक देखिए कितना बड़ा विशाल साम्राज्य है इनका इनका फैला हुआ। और फिर है बाहरी राज्य। बाहरी राज्य ये वाले थे, अफगानिस्तान जो वर्तमान पाकिस्तान और अफगानिस्तान का क्षेत्र आ जाता है, है ना। फिर है आर्यावर्त, और ये देखिए श्रीलंका वाला भी इधर दिखाया जा रहा है, जो ये बाहरी राज्यों में आता था, लेकिन फिर भी इन गुप्त राजाओं के अंडर में था। फिर है आर्यावर्त वाला। आर्यावर्त वाला जो क्षेत्र है यही गंगा गंगा क्षेत्र जो है, इसी के बारे में, जहाँ पे मथुरा है, कन्नौज है, प्रयाग है, पाटलिपुत्र है, नालंदा है, ये सारे नालंदा वर्तमान बिहार में है, पाटलिपुत्र पटना कहते हैं हम इसे आज आज वर्तमान समय में, है ना। और प्रयाग जो है इलाहाबाद यूपी का हिस्सा है। इस तरह से ये सारा जो है वो इनके अंडर में था। और ये देखिए, ये जो हमने पहले पढ़ा था, ये जो रेड डॉट्स वाले हैं, है ना, और ये जो ब्लैक डॉट्स वाले हैं, ये इनके वो स्टेट्स हैं जिनको इन्होंने जीता था और जिनके साथ इनकी प्रसबोधरण नीति और ग्रहण मोक्षानुग्रह नीति चली थी। यानी कि काउंट कर सकते हैं आप, एक दो तीन, ये वो नौ राजा हैं, है ना, आर्यव्रत वाले, है ना, इधर से ये इनको इन्होंने जीता था। और बाकियों को साथ दक्षिणापथ वाले जो राजा हैं, ये देखिए ये वाले जो राजा हैं, इन सबको इन्होंने जीता था और इनके ऊपर इनको बोला कि आप खुद अपना अपना जो है स्टेट कायम रखो और आप अपना राज्य स्वयं करो। ये देखिए ये सारे इन्हीं के क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। उस वक्त के महत्वपूर्ण नगर हैं, गुप्त वंश द्वारा जीते गए नगर हैं। ये इतने जो सीरीज में नगर है सारे इनके अंडर में थे। फिर है वंशावलियाँ। अब वंशावलियाँ क्या चीज़ है?
वंशावलियों में क्या आता है कि अट्ठावन ईसा पूर्व विक्रम अट्ठावन ईसा पूर्व में प्रारंभ होने वाले विक्रम संवत को परंपरागत रूप से गुप्त राजा चंद्रगुप्त द्वितीय के नाम से जोड़ा जाता है। और ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने शकों पर विजय के प्रतीक के रूप में इस संवत की स्थापना की और विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। अधिकांश प्रशस्तियाँ शासकों के पूर्वजों के बारे में भी बताती हैं। यह प्रशस्ति भी समुद्रगुप्त के प्रपितामह, पितामह यानी कि परदादा और उनसे भी जो लक्कड़ दादा वगैरह होते हैं उनके बारे में, दादा, पिता और माता के बारे में बताती हैं। उनकी माँ कुमार देवी, यानी ये जो समुद्रगुप्त है इनकी माँ जो कुमार देवी है ये लिच्छवी गण की राजकुमारी थी और पिता चंद्रगुप्त गुप्त वंश के पहले शासक थे। ठीक है, इन्होंने महाराजा धीराज जैसी बड़ी उपाधि धारण की थी। समुद्रगुप्त ने भी यह उपाधि धारण की थी। उनके दादा और परदादा का महाराजा के रूप में ही उल्लेख है। इससे यह आभास मिलता है कि धीरे धीरे इस वंश का महत्व बढ़ गया था। इन उपाधियों को महत्व के हिसाब से सजाओ, राजा, महाराजा धीराज, महाराजा। समुद्रगुप्त के बारे में हमें उनके बाद के शासकों जैसे उनके बेटे चंद्रगुप्त द्वितीय की वंशावली यानी पूर्वजों की सूची से भी जानकारी मिलती है। उनके बारे में अभिलेखों और सिक्कों से पता चलता है। उन्होंने पश्चिम भारत में सैन्य अभियान में अंतिम शक शासक को यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपने पश्चिम भारत अभियान में सैन्य अभियान जो इन्होंने किया था उसमें इन्होंने अंतिम शक शासक, शक क्षत्रप जो थे रुद्र सिंह थर्ड को हराया था। अंतिम शक क्षत्रप कौन था? रुद्र सिंह तृतीय। ठीक है, इस रुद्र सिंह तृतीय को इन्होंने हराया था। बाद में ऐसा विश्वास किया जाने लगा कि इनका दरबार विद्वानों से भरा हुआ था। इनके बारे में हम आगे के चैप्टर में पढ़ेंगे। इनके दरबार में नौ विद्वान थे। ठीक है, इनके नवरत्न कहे जाते हैं, जिनको हम आगे वाले चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। अब हम बात करते हैं हर्षवर्धन तथा हर्षचरित्र की। जिस तरह से गुप्त वंश के शासकों के बारे में अभिलेखों और सिक्कों से पता चलता है, उसी तरह से कुछ अन्य शासकों के बारे में भी उनकी जीवनी से पता चलता है। ऐसे ही एक राजा हर्षवर्धन थे जिन्होंने करीब 1400 साल पहले शासन किया, यानी ईसा से छठी शताब्दी बाद तक, बाद में, है ना।
ईसा के जन्म की छठी शताब्दी में इन्होंने शासन किया था। इनके दरबारी कवि बाण भट्ट ने संस्कृत में उनकी जीवनी हर्षचरित्र लिखी है। देखिए, अब ये जो राइटर और बुक्स के बारे में बताया जा रहा है उसको आपको ज़रूर याद करना चाहिए। एग्जाम्स में बुक्स से रिलेटेड एक क्वेश्चन तो ज़रूर ही आता है कि कौन सी बुक किस शासक के द्वारा लिखी गई है या उसमें किसका वर्णन है, ठीक है। तो यहाँ पे बाण भट्ट ने संस्कृत में हर्षवर्धन की जो जीवनी है हर्षचरित्र उसको लिखा है। इसमें हर्षवर्धन की वंशावली देते हुए उनके राजा बनने तक का वर्णन है। चीनी तीर्थयात्री श्वेन सांग, जिनके बारे में हमने चैप्टर नाइन में पढ़ा है, ये काफ़ी समय तक हर्ष के दरबार में रहा है। ये श्वेन सांग जो है इसे ह्वेन सांग भी बोला जाता है। देखिए, क्योंकि चाइनीज़ लैंग्वेज है, इसका हमारे पास एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन नहीं होता है, इसको क्या प्रोनाउंस करते हैं वो लोग और हम इसको किस मॉडिफाई कर देते हैं। तो हेन स्वांग या ये श्वेन सांग सांग जो है वो सेम है, एक ही व्यक्ति है, ठीक है। तो इसके बारे में कंफ्यूज नहीं होना, श्वेन सांग और ह्वेन सांग एक ही व्यक्ति है जिसके बारे में हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था। ये काफ़ी समय तक हर्ष के दरबार में रहता है। उसने वहाँ जो कुछ भी देखा उसका विस्तृत विवरण इसने अपने ग्रंथ में दिया है। हर्ष अपने पिता के बड़े बेटे नहीं थे, सबसे बड़े बेटा तो नहीं था, पर अपने पिता और बड़े भाई की मृत्यु हो जाने पर ये थानेसर का राजा बनता है। थानेसर वर्तमान करनाल हरियाणा के क्षेत्र को कहा जाता है। करनाल हरियाणा का क्षेत्र है, ठीक है। एक और चीज़ से करनाल काफ़ी फेमस है, वो है जो हमारी एस्ट्रोनॉट थी कल्पना चावला, उनकी जन्मभूमि से रिलेटेड है ये, ठीक है। वर्तमान में पहले जो ये था हर्षवर्धन थे, ये कहाँ के राजा थे? थानेसर के थे, ठीक है। और इनके पिता का नाम था प्रभाकर वर्धन। हर्षवर्धन के पिता का नाम क्या था? प्रभाकर वर्धन, ठीक है। और ये जो प्रभाकर वर्धन है, इनके बहुत सारी संतानें थी, लेकिन ये क्योंकि कई कई शादियां करते थे, लेकिन ये ओरिजिनल ब्लड जो है इनके बच्चों में, मतलब इनके जो बच्चे थे वो थे, पहले तो थे प्रभाकर वर्धन जी की तीन संतानें थी, सॉरी चार, इनके तीन बेटे थे और एक बेटी थी। इनके बेटे का नाम था राज्यवर्धन, ठीक है। एक का नाम था कृष्ण और एक हमारे जो जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं हर्षवर्धन, ठीक है। और एक इनकी बेटी थी, यानी इन तीनों भाइयों की एक बहन थी राज्यश्री।
ठीक है, अब ये जो हर्षवर्धन की जो इतनी पॉपुलैरिटी होने वाली है आगे, वो इन्हीं की चीज़ों पर रिलेटेड है। अब ये कहते हैं कि हर्षवर्धन अपने पिता के सबसे बड़े बेटे नहीं थे, पर अपने पिता और बड़े भाई की मृत्यु हो जाने पर थानेसर के राजा बनते हैं। उनके बहनोई कन्नौज के कन्नौज के शासक थे। यानी इनका जो जो क्या नाम है, ये राजश्री, इनकी जो बहन है, इसकी शादी होती है कन्नौज के शासक ग्रहवर्मा से। ठीक है, राज्यश्री वाइफ ऑफ ग्रहवर्मा। ठीक है, राज्यश्री की शादी होती है ग्रहवर्मा के साथ में। अब होता क्या है, अब होता क्या है कि ये जो बंगाल के शासक हैं, बंगाल के जो शासक है, गौड़ शासक होते हैं ये शशांक, ये इनका आपस में कोई युद्ध हो जाता है ग्रहवर्मा का, तो ग्रहवर्मा की मृत्यु हो जाती है, ग्रहवर्मा की हत्या कर देते हैं कौन, शशांक जी। ये होते हैं गौड़ शासक होते हैं, बंगाल के शासक। अब और उस टाइम पे जब राज्यवर्धन वहाँ जाते हैं तो राज्यवर्धन भी मारे जाते हैं युद्ध वगैरह में। अब हर्ष ने कन्नौज का राज जो राज्य है वो अपने अधीन कर लिया था, क्योंकि इनकी बहन वहाँ से कुछ टाइम के लिए गायब हो जाती है राज्यश्री, और हर्ष खुद अपनी बहन को ढूंढ निकालते हैं और उसके बाद उसका जो राज्य होता है कन्नौज का, उसके ऊपर भी अधिकार करते हैं, फिर बंगाल के ऊपर आक्रमण करते हैं। मगध और संभवतः बंगाल को भी जीतकर उन्हें पूर्व में जितनी सफलता मिली थी उतनी ही सफलता अन्य जगहों पर नहीं मिली। जब उन्होंने नर्मदा नदी को पार कर दक्कन की तरफ आगे बढ़ने की कोशिश की, तब चालुक्य नरेश पुलकेशिन द्वितीय ने उनको रोक लिया। पल्लव, चालुक्य और पुलकेशिन द्वितीय की प्रशस्तियाँ। इस काल में पल्लव वंश, चालुक्य वंश, ये दोनों दक्षिण भारत के सबसे महत्वपूर्ण राजवंश थे। पल्लवों का राज्य उनकी राजधानी कांचीपुरम के आसपास के क्षेत्रों से लेकर कावेरी नदी के डेल्टा तक फैला हुआ था इनका साम्राज्य, जबकि चालुक्यों का राज्य कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों के बीच में स्थित था। चालुक्यों की राजधानी ऐहोल थी। यह एक प्रमुख व्यापारिक केंद्र थी। धीरे धीरे यह धार्मिक केंद्र भी बन गया, जहाँ कई मंदिर थे। पल्लव और चालुक्य एक दूसरे की सीमाओं का अतिक्रमण करते थे। मुख्य रूप से राजधानियों को निशाना बनाया जाता था जो समृद्ध शहर थे। पुलकेशिन द्वितीय सबसे बड़ा यह सबसे प्रसिद्ध चालुक्य राजा था। इनके बारे में हमें इनके दरबारी कवि रवि कीर्ति द्वारा रचित प्रशस्ति से पता चलता है कि इसमें इनके पूर्वजों, खास तौर से पिछली चार पीढ़ियों के बारे में बताया गया है। यानी कि यहाँ पर पुलकेशिन द्वितीय की भी एक प्रशस्ति हमें नज़र आती है और इसे किसने लिखा है? इनके दरबारी कवि रवि कीर्ति ने पुलकेशिन द्वितीय के ऊपर एक प्रशस्ति लिखी है और इसमें इनकी चार पीढ़ियों के बारे में बताया गया है। पुलकेशिन द्वितीय को यह जो राज्य था उन्हें अपने चाचा से मिला था। रवि कीर्ति के अनुसार, यानी रवि कीर्ति ये जो रचनाकार हैं इस प्रशस्ति के, उनके अनुसार उन्होंने पूर्व तथा पश्चिम दोनों समुद्र तटीय इलाकों में अपने अभियान चलाए। किसने? अभी हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं पुलकेशिन द्वितीय के बारे में। पुलकेशिन द्वितीय ने, क्योंकि ये सबसे प्रसिद्ध चालुक्य राजा था, इसने अभियान चलाए थे। कहाँ पर? दोनों पूर्व तथा पश्चिम, पूर्व तथा पश्चिम दोनों समुद्र तटीय इलाकों में अपने अभियान चलाए थे। इसके अतिरिक्त उन्होंने हर्ष को भी आगे बढ़ने से रोका है। हर्ष का अर्थ आनंद होता है। कवि का कहना है, किसका? रवि कीर्ति का कहना है कि इस पराजय के बाद हर्ष अब हर्ष नहीं रहा। पुलकेशिन द्वितीय ने पल्लव राजा के ऊपर भी आक्रमण किया था, जिसे कांचीपुरम की दीवार के पीछे शरण लेनी पड़ी थी। पर चालुक्यों की विजय अल्पकालीन थी। लड़ाई से दोनों वंश दुर्बल होते गए। पल्लवों और चालुक्यों को अंततः राष्ट्रकूट तथा चोल वंशों ने समाप्त कर दिया। इसके बारे में हम आगे की सेवन्थ क्लास में पढ़ने वाले हैं। इन राज्यों का प्रशासन कैसे चलता था? देखिए, अब हमारे फैक्ट टू फैक्ट क्वेश्चन, क्योंकि पहले जो हमने अभी तक तक पढ़ा है वो History बेस्ड कंप्लीट फैक्ट थे। अब टर्मिनोलॉजी आती जाएगी कि उस समय का प्रशासन या प्रशासकीय व्यवस्था कैसी थी। इन राजाओं में, इन राज्यों में पहले के राज्यों की राजाओं की तरह ही इन राजाओं के लिए भूमि कर सबसे महत्वपूर्ण बना रहा। यानी कि पुराने समय से लेके इनके समय और आने वाले समय में भी जो कृषि कर है वो सबसे प्राथमिकता में इनकी होता था। प्रशासन की प्राथमिक इकाई गांव होते थे। प्राथमिक इकाई आज भी गांव ही है, लेकिन धीरे धीरे कई बदलाव आए। राज्यों ने आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक या सैन्य शक्ति रखने वाले लोगों का समर्थन जुटाने के लिए कई कदम उठाए। उदाहरण के तौर पे कुछ महत्वपूर्ण प्रशासकीय पद आनुवंशिक बन गए, अर्थात बेटे अपने पिता का पद पाते थे, जैसे कि कवि हरिसेन अपने पिता की तरह महादंडनायक अर्थात मुख्य न्याय अधिकारी थे। यानी कि मुख्य न्याय न्याय अधिकारी का जो पद था वो वंशानुगत बन गया था। हरिसेन के जो पिता है वो भी मुख्य दंडनायक थे, महादंड नायक थे।
और यहाँ पे इनको भी बना दिया गया है। फिर है कभी कभी एक ही व्यक्ति कई पदों पर कार्य करता था, जैसे हरिसेन जी, फिर से इन्हीं के बारे में बताया जा रहा है कि हरिसेन एक महादंड नायक होने के साथ साथ कुमारामात्य, ये दूसरा वर्ड हमारे पास आ गया है, कुमारामात्य यानी एक महत्वपूर्ण मंत्री थे, एक संधि विग्राहक यानी युद्ध और शांति के विषयों का भी मंत्री था। अभी एक बार और ऊपर देख लेते हैं वापस, ठीक है, एक मिनट। जैसे हमने अभी जो इम्पोर्टेंट वर्ड पढ़ा था, एक था महादंडनायक, फिर है कुमारामात्य, संधि विग्राहक और शांति के विषयों का भी मंत्री था। यानी कितने छोटे छोटे टर्मिनोलॉजी हमें मिलने वाली है। यहाँ देखिए महादंडनायक, कुमारामात्य, संधि विग्राहक, है ना। फिर है संभवतः वहाँ के स्थानीय प्रशासन में प्रमुख व्यक्तियों का बोलबाला था। इसमें नगर श्रेष्ठी, ये भी नया वर्ड है, यानी मुख्य बैंकर या शहर का व्यापारी। फिर है सार्थवाह, सार्थवाह यानी व्यापारी काफिलों का नेता। फिर है प्रथम कुलिक, अर्थात मुख्य शिल्पकार तथा कायस्थों यानी लिपिकों के प्रधान जैसे लोग रहते थे। तो यहाँ पे हमें पांच नए वर्ड मिल गए हैं, महादंड नायक, कुमारामात्य, संधि विग्राहक, नगर श्रेष्ठी, सार्थवाह और प्रथम कुलिक। ठीक है, इस तरह की नीतियां कुछ हद तक प्रभावशाली होती थी, पर समय के साथ साथ इनमें कुछ व्यक्ति इतने अधिक शक्तिशाली हो जाते थे कि अपना स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लेते थे। एक नए प्रकार की सेना। कुछ राजा अभी भी पुराने राजाओं की तरह एक सुसंगठित सेना रखते थे, जिसमें हाथी, रथ, घुड़सवार और पैदल सिपाही होते थे। पर इसके साथ साथ कुछ सेना नायक भी होते थे जो आवश्यकता पड़ने पर राजा को सैनिक सहायता दिया करते थे। इन सेना नायकों का कोई नियमित वेतन नहीं दिया जाता था। बदले में इन इनमें से कुछ को भूमि दान दिया जाता था। दी गई भूमि से ये कर वसूलते थे, जिससे वे सेना अथवा घोड़ों की देखभाल करते थे। साथ ही वे इससे युद्ध के लिए हथियार जुटाते थे। इस तरह के व्यक्ति सामंत कहलाते थे। जहाँ कहीं भी शासक दुर्बल होते थे, ये सामंत स्वतंत्र होने की कोशिश करते थे। देखिए, अगर पुराने समय की बात करें तो राजा महाराजा सामंत किसे बनाते थे? मोस्टली ये अपने भाईचारे और सौहार्द वाली व्यवस्था थी, तो इनके जो खुद जो ब्लड रिलेशन में होते थे, क्योंकि एक राजा बहुत सारी शादियां करता था और बहुत सारे बच्चे उनसे उत्पन्न भी होते थे।
लेकिन जो राजा का जो पद है वो अनुवांशिक था, यानी कि राजा के बाद उसका जो बड़ा बेटा है उसी को ही राजा बनाया जाता था। तो जो बाकी राजकुमार हैं वो क्या करते, उन्हें सामंत बना दिया जाता था, बड़ी-बड़ी जागीरें दे दी, दे दी जाती थी और वो जागीरदार आगे से आगे उनकी पीढ़ियाँ भी जो होती थी वो उसी ज़मीन को, उसी चीज़ों को, उन्हीं जागीरों को इस्तेमाल करती थी। ठीक है, वहाँ के ये शासक बन जाते थे। इसके अलावा कभी-कभी अगर राजा किसी व्यक्ति विशेष पे प्रसन्न हो जाता था, किसी की बहादुरी से प्रसन्न हो जाता था, तो उसे भी जागीर देता था और वहाँ से ये टैक्स ले लिया करते थे। ठीक है, अब ये है आ, ऐसे जो व्यक्ति थे इनमें से किस कुछ को भूमिदान दे दिया जाता था, दी गई भूमि से ये कर वसूलते थे, सेना और घोड़ों की देखभाल करते थे, साथ ही वे युद्ध के लिए हथियार जुटाते थे और ये व्यक्ति सामंत कहलाते थे, जागीरदार कहलाते थे। जहाँ कहीं भी शासक दुर्बल होते थे युद्ध की स्थिति में या आपातकालीन इनकी जो परिस्थितियाँ होती थी उसमें ये सामंत स्वतंत्र होने की कोशिश करते थे। फिर है दक्षिण के राज्यों में सभाएं। पल्लवों के अभिलेखों में कई स्थानीय सभाओं की चर्चे चर्चा होती है। इनमें से एक था ब्राह्मण भूस्वामियों का संगठन जिसे सभा कहते हैं। ये वन लाइनर क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है कि सभा किसे कहते थे, ब्राह्मण भूस्वामियों का संगठन होता था। ये सभाएं उपसमितियों के जरिए सिंचाई, खेतीबाड़ी से जुड़े जुड़े विभिन्न कार्य, सड़क निर्माण, स्थानीय मंदिरों की देखरेख आदि का काम करती थी। जिन इलाकों के भूस्वामी ब्राह्मण नहीं थे वहां पर उर नाम की ग्राम सभा के होने की बात की गई है। यानी कि जहां पर जो जो भूस्वामी है अगर ब्राह्मण नहीं है वो, तो उसकी जगह पर एक उर नाम की ग्राम सभा को बना दिया जाता था। नगरम व्यापारियों के संगठन का नाम था। यहाँ पर व्यापारियों के संगठन का क्या नाम है, नगरम। संभवतः इन सभाओं पर धनी तथा शक्तिशाली भूस्वामी और व्यापारियों का नियंत्रण था। इनमें से बहुत सी सभाएं, स्थानीय सभाएं शताब्दियों तक काम करती रही। क्या हो रहा है, आगे देखते हैं अभी।
हम्म। आगे देखते हैं, उस जमाने में आम लोग। जनसाधारण के जीवन की थोड़ी बहुत झलक हमें नाटकों और कुछ अन्य स्रोतों से मिलती है। चलो इसके भी कुछ उदाहरण देख लिए जाएं। कालिदास अपने नाटकों में राज दरबार के जीवन के चित्रण के लिए प्रसिद्ध है। इन नाटकों में एक रोचक बात यह है कि राजा और अधिकांश ब्राह्मणों को संस्कृत बोलते हुए दिखाया गया है, जबकि अन्य लोग और महिलाएं प्राकृत बोलते हुए दिखाए गए हैं। उनका सबसे प्रसिद्ध नाटक है अभिज्ञान शाकुंतलम। दुष्यंत नाम के एक राजा और शकुंतला नाम की एक युवती की प्रेम कहानी है। इस नाटक में एक गरीब मछुआरे के साथ राजकर्मियों के दुर्व्यवहार की बात कही गई है। एक मछुआरे को एक कीमती अंगूठी मिली। यह अंगूठी राजा ने शकुंतला को भेंट की थी, पर दुर्घटनावश उसे एक मछली निगल गई। जब मछुआरा इस अंगूठी को लेकर राजमहल पहुंचा तो द्वारपाल ने उस पर चोरी का आरोप लगाया और मुख्य पुलिस अधिकारी भी बहुत बुरी तरह से पेश आया। राजा उस अंगूठी को देखकर बहुत खुश हुआ और उन्होंने मछुआरे को इनाम दिया। पुलिस वाला और द्वारपाल मछुआरे से इनाम का कुछ हिस्सा हड़पने के लिए उसके साथ शराब खाने चल दिए। तो ये ऐसा आज भी होता है, होता है आज भी ऐसा। तो चलिए आगे देखते हैं। चीनी तीर्थयात्री फा शिएन का ध्यान उन लोगों की दुर्गति पर भी गया जिन्होंने ऊंचे और शक्तिशाली लोग, जिन्हें ऊंचे और शक्तिशाली लोग अछूत मानते थे। इन शहरों के, इन्हें शहरों के बाहर रहना पड़ता था। फाशियन यानी फाह्यान जो है वो क्या लिखते हैं, अगर इन लोगों को शहर या बाजार के भीतर आना होता था तो सभी को आगाह करने के लिए ये लकड़ी के एक टुकड़े पर चोट करते रहते थे। यह आवाज़ सुनकर सतर्क होकर अपने को छू जाने से या किसी प्रकार के संपर्क में आने से लोग बचाते थे खुद को। एक जगह बाण भट्ट द्वारा अभियान पर निकली राजा की सेना का बड़ा सजीव चित्रण किया गया है। राजा बड़ी मात्रा में सामा, साजो सामान लेकर यात्रा करते थे। इनमें बर्तनों के अतिरिक्त रोजमर्रा के उपयोग में आने वाली चीज़ें जैसे बर्तन, असबाब, असबाब क्या होता है जिसमें सोने के पायदान भी शामिल थे। खाने पीने का सामान जैसे बकरी, हिरन, खरगोश, सब्जियां, मसाले आदि और विभिन्न प्रकार की चीज़ों को शामिल, इनमें विभिन्न प्रकार की चीज़ें शामिल होती थी। ये सारी चीज़ें ठेला गाड़ियों पर या ऊँटों पर और हाथियों जैसे सामान ढोने वाले जानवरों की पीठ पर लाद कर ले जाई जाती थी। इस विशाल सेना के साथ साथ संगीतकार नगाड़े, बिगुल तथा तुरई बजाते हुए चलते रहते थे।
रास्ते में पड़ने वाले गांवों को उनका सत्कार करना पड़ता था। वे दही, गुड़, फूलों का उपहार लाते थे तथा जानवरों को चारा भी देते थे। वे राजा से भी मिलना चाहते थे ताकि अपनी शिकायत या कोई अनुरोध उनके सामने रख सके। पर ये सेना, सेनाएं अपने पीछे विनाश और विध्वंस की निशानी छोड़ जाती हैं। अक्सर गांव वालों की झोपड़ियां हाथी कुचल डालते थे और व्यापारियों के काफिलों में जुटे बैल इस हलचल भरे माहौल से डरकर भाग खड़े होते थे। बानगढ़ लिखते हैं कि पूरी दुनिया धूल के गर्त में डूब जाती थी। अब आगे देखिए, अन्यत्र। अब मानचित्र में हम क्या, हमें कहा जा रहा है कि अरब को ढूंढो। मरुभूमि होते हुए भी सदियों से अरब यातायात का एक बड़ा केंद्र था। दरअसल अरब, अरबी व्यापारी और नाविकों ने भारत और यूरोप के बीच समुद्री व्यापार बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अरब में रहने वाले लोगों में बेदुइन थे। बेदुइन जो घुमक्कड़ कबीले होते थे। वे मुख्य रूप से ऊंटों पर आश्रित होते थे क्योंकि यह एक मजबूत जानवर है जो मरुभूमि में भी स्वस्थ रह सकता है। लगभग 1400 साल पहले पैगंबर मोहम्मद ने अरब में इस्लाम नामक एक नए धर्म की शुरुआत की। ईसाई धर्म की तरह इस्लाम ने भी अल्लाह को सर्वोपरि माना है। उनके बाद सभी को समान माना गया है। यहाँ इस्लाम धर्म के पवित्र ग्रंथ कुरान का एक अंश दिया गया है। मुसलमान स्त्रियों और पुरुषों के लिए, विश्वास रखने वाले स्त्रियों और पुरुषों के लिए, भक्त स्त्रियों और पुरुषों के लिए, सच्चे स्त्रियों और पुरुषों के लिए, धैर्यवान और स्थिर मन के स्त्रियों और पुरुषों के लिए, दान देने वाले स्त्रियों और पुरुषों के लिए, उपवास रखने वाले स्त्रियों और पुरुषों के लिए, अपनी पवित्रता बनाए रखने वाले स्त्रियों और पुरुषों के लिए, अल्लाह को हमेशा याद करने वाले स्त्रियों और पुरुषों के लिए। अल्लाह ने इन सब के लिए ही क्षमा और पुरस्कार रखा है। अगले सौ सालों के दौरान इस्लाम उत्तरी अफ्रीका, स्पेन, ईरान और भारत में फैल गया। अरब नागरिक, नाविक जो उस, इस उपमहाद्वीप की तटीय बस्तियों से पहले से ही परिचित थे, अब अपने साथ इस नए धर्म को भी ले आए। अरब के सिपाहियों ने करीब 1300 साल पहले सिंध यानी आज के पाकिस्तान को जीत लिया था। अब देखिए, सही या गलत बताना है। हरिसेन ने गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी की प्रशंसा में प्रशस्ति लिखी। नहीं जी, हरिसेन ने तो नहीं लिखी, है ना। गौतमी पुत्र सातकर्णी के जो, आ, के लिए जो प्रशस्ति है वो उसकी माँ के द्वारा ही लिखवाई गई थी। आर्यव्रत के शासक समुद्रगुप्त के लिए भेंट लाते थे। नहीं, ये लेके आते थे समुद्रगुप्त के लिए भेंट। कौन लेके आते थे? जो तटीय इलाकों वाले थे, यानी जो बाहरी इलाकों वाले थे, जैसे श्रीलंका वाले हो गए।
है ना, ये लेके आते थे। दक्षिणापथ में बारह शासक थे, बिल्कुल जी, बारह शासक दक्षिणापथ में ही थे। और वो नीति कौन सी कहलाती थी? ग्रहण मोक्षानुग्रह नीति। गुप्त शासकों के नियंत्रण में दो महत्वपूर्ण केंद्र तक्षशिला और मदुरई थे। तो ये हम देखते हैं पीछे। और ऐहोल पल्लवों की राजधानी थी। दक्षिणी भारत में स्थानीय सभाएं सदियों तक काम करती रही थी। ये सारी चीज़ें भी यहाँ सही ही हैं, लेकिन गुप्त शासकों के नियंत्रण में दो महत्वपूर्ण केंद्र तक्षशिला था या नहीं, वो एक बार वापस देख लेते हैं। आइए जी, गुप्त शासक कहाँ पे हैं, हमने अभी पढ़ा था। पल्लवों की राजधानी ऐहोल नहीं थी, ये थी कांचीपुरम। पल्लवों की राजधानी कौन सी थी? कांचीपुरम के आसपास क्षेत्र था, ठीक है। चालुक्यों की राजधानी ऐहोल थी। किसकी राजधानी थी? चालुक्यों की, चालुक्यों की राजधानी ऐहोल थी और पल्लवों की कांचीपुरम। अब हम देखते हैं किसके बारे में कि गुप्त वंशों वाला क्या था, उसके अंदर क्या दिया गया था कि गुप्त वंश, अभी हमने पढ़ा था कि गुप्त वंश, गुप्त वंश, गुप्त वंश, अभी हमने देखा था कि इनके लिए जो लेके आते थे उपहार वगैरह, ये वाली लाइन है, ये देख लो वापस से, क्योंकि चैप्टर काफ़ी लंबा हो जाता है और काफ़ी फैक्ट थे इस चैप्टर में, तो फिर भी हम उसको वापस देख रहे हैं कि समुद्रगुप्त के लिए उपहार कौन लेके आते थे। ये बंगाल, असम, तटीय नेपाल और उत्तर पश्चिम के जो श्रीलंका वाले हैं बाह्य इलाके थे, ये इनके लिए लेके आते थे उपहार, है ना। बंगाल, नेपाल, उत्तर पश्चिम के गण या संघ, ये उपहार लेके आते थे। और दक्षिणापथ के कितने शासक आते हैं? बारह शासक आते हैं, ठीक है। और हमने इसके बारे में क्या पढ़ना था? गुप्त शासकों के नियंत्रण में दो महत्वपूर्ण केंद्र तक्षशिला और मदुरई। तो यहाँ देखिए गुप्त शासकों के कितने ही हैं देखा जाए तो, है ना, फिर भी है इनके सारे, तक्षशिला भी है और मदुरई, मदुरई भी है, यहाँ पे काफ़ी बड़ा नगर है। तो ये थे इनके शासन में थे ये सारी चीज़ें ना, इनके महत्वपूर्ण नगर थे। यहाँ तक्षशिला यहाँ है वर्तमान पाकिस्तान में। तो चलिए आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है।
गुप्त वंश की शुरुआत है, ये कब हुई है? लगभग सत्रह सौ साल पहले। हर्षवर्धन का जो शासन है वो चौदह साल पहले का है, थानेश्वर हरियाणा में वर्तमान। ये सब इनकी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं इस चैप्टर में। अब हम आ, हमारी बुक का एक लास्ट चैप्टर रह गया है, तो जल्द ही हम उस चैप्टर को भी शुरू करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। चैनल Easy Easy Life को आ, के साथ जुड़े रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोग हमसे और जुड़ सकें और जितना हमें थोड़ा बहुत जो ज्ञान है वो हम आगे लोगों में स्प्रेड कर सकें। और अपना फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। पास में ही बने घंटी के निशान को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकें। तो आज के लिए इतना ही। हार्दिक धन्यवाद, आभार, शुभ रात्रि।